Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Shorthand helpline में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिक्टेशन। डिक्टेशन आपको पता होगा 80 शब्द प्रति मिनट और 100 शब्द प्रति मिनट से है। 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन लिया जाता है दैनिक जागरण से और 100 शब्द प्रति मिनट जनसत्ता से। ओके, और इसकी आउटलाइंस एंड PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है, जिसका नाम है shorthand helpline चैनल या steno helpline चैनल। आप जो भी सर्च करेंगे ज्वाइन का बटन आएगा, जस्ट आप खुद ही ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ आपको PDF एंड आउटलाइंस की PDF भी दे दी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन। 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा 3 सेकेंड बाद। स्टार्ट। चुनाव वाले 5 राज्यों में से 4 में भाजपा की सफलता के बाद विपक्षी खेमे में हलचल स्वाभाविक है। जहां पंजाब में शानदार जीत हासिल करने के बाद आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय विकल्प बनने की तैयारी में है, वहीं कांग्रेस समेत अन्य दल फिर से विपक्षी एकता की संभावनाएं टटोल रहे हैं। ममता बनर्जी ने कांग्रेस की खत्म होती विश्वसनीयता का जिक्र करते हुए विपक्षी एकता की नए सिरे से पहल की है। निसंदेह कांग्रेस की 5 राज्यों में पराजय हुई है, लेकिन गोवा में चुनाव लड़ने गई तृणमूल कांग्रेस का भी तो खाता नहीं खुला। पैरा। ममता की माने तो उत्तर प्रदेश में सपा को ईवीएम में लूट करके हराया गया है। साफ है कि वह यह भूल गईं कि बंगाल में चुनावों के दौरान और फिर नतीजों के बाद कैसी भीषण हिंसा हुई थी। उन्हें यह भी याद नहीं रहा कि 2018 में बंगाल के पंचायत चुनावों के दौरान मतपेटियां किस तरह तालाबों में मिली थीं। पांच प्रांतों के चुनाव नतीजों से ममता का नाराज होना समझ आता है, लेकिन यह भी साफ है कि उनके नेतृत्व में विपक्षी एकता के आसार नहीं। इसी तरह तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव की पहल भी परवान चढ़ती नहीं दिखती, क्योंकि वह भी ममता की तरह कांग्रेस को किनारे कर विपक्ष को एकजुट करना चाहते हैं। पैरा ममता और चंद्रशेखर राव के रुख से कांग्रेस को चिंतित होना चाहिए, क्योंकि वह खुद एक क्षेत्रीय दल में तब्दील होती जा रही है। चिंता की बात यह भी है कि उसकी मानसिकता भी क्षेत्रीय दलों सरीखी होती जा रही है। वह राष्ट्रीय मुद्दों पर बात अवश्य करती है, लेकिन उसी संकीर्णता के साथ जैसे क्षेत्रीय दल करते हैं। पांच राज्यों में हार के बाद राहुल गांधी ने भले ही यह कहा हो कि वह सबक सीखेंगे और देश हित में काम करते रहेंगे, लेकिन इस तरह की बातें तो वह न जाने कब से करते आ रहे हैं। इसीलिए यह सवाल उठ रहा है कि आखिर वह कब सीखेंगे। पैरा वास्तव में इस सवाल से पूरा गांधी परिवार दो चार है, क्योंकि वह ऐसे व्यवहार कर रहा है जैसे देश पर शासन करना उसका जन्मसिद्ध अधिकार है और एक के बाद एक चुनावों में जनता कांग्रेस को नकार कर गलती कर रही है। जैसे अन्य विपक्षी दलों का सारा जोर भाजपा और विशेष रूप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सत्ता से बाहर करने पर है, वैसे ही कांग्रेस का भी।
अस्सी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है सौ शब्द प्रति मिनट की डिक्टेशन की। आप इस डिक्टेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ऐसे ही इस सीरीज़ को कंटिन्यू किया जा सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब सौ शब्द प्रति मिनट का। सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। इस बार पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों में अगर किसी को सबसे अधिक दुर्गति झेलनी पड़ी है तो कांग्रेस को। न सिर्फ वह उन राज्यों में भी अपने दिग्गज नेताओं तक को चुनाव नहीं जिता पाई जहां उसकी पहले से सरकार थी या वह मुख्य विपक्षी दल के रूप में थी, बल्कि राष्ट्रीय पार्टी होते हुए भी उसे छोटे क्षेत्रीय दलों से भी नीचे के पायदान पर पहुंचकर सब्र करना पड़ा। उत्तर प्रदेश में जिस तरह प्रियंका गांधी ने अपनी ताकत झोंकी और हर चुनाव क्षेत्र में पहुंचकर जनसंपर्क किया था, महिलाओं, किसानों और बेरोजगार नौजवानों के भविष्य को लेकर रणनीति बनाई थी, उससे लगा था कि कांग्रेस इस बार अपनी जड़ें फिर से रोपने में कामयाब हो पाएगी। पैरा। मगर सारे कयास, सारी उम्मीदें धरी की धरी रह गईं। इसलिए स्वाभाविक ही कुछ लोग पूछने लगे हैं कि भाजपा ने जो कांग्रेस मुक्त भारत का नारा दिया था, क्या वह उसमें सफल हो गई है। हालांकि इन चुनाव नतीजों के बाद कांग्रेस निराश नहीं दिख रही है। उसने नया हौसला भरते हुए इन नतीजों की समीक्षा करने, अपनी कमियों पर मंथन करने की घोषणा की है। जल्दी ही कार्यकारिणी की बैठक बुलाने और उसमें आगे की रणनीति पर विचार करने का दम भरा है, मगर वह इसमें कितनी कामयाब हो पाएगी, देखने की बात होगी। पैरा। इन चुनाव नतीजों से बहुत सारे लोग हतप्रभ हैं। उन्हें समझ नहीं आ रहा कि आखिर ऐसा हुआ कैसे। कुछ लोग मान रहे हैं कि मतदाता को मुफ्त राशन और गुंडा राज से मुक्ति के भरोसे ने भाजपा के साथ जोड़े रखा, मगर इस हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि अब पुराने ढंग के चुनाव नहीं रह गए हैं। मतदाता जागरूक हो गया है और वह प्रतिनिधियों के कार्य व्यवहार को बहुत अच्छी तरह जानता समझता है। ऐसे में जिन राजनीतिक दलों के नेता लगातार उसके सुख दुख में साथ रहे, उन्हें लोगों ने अपना समर्थन दिया। जो लोग केवल सैद्धांतिक बातें करते हुए चुनाव के समय रथ पर सवार होकर उनके पास आए, उन्हें बहुत तवज्जो नहीं दी। पैरा। कांग्रेस दरअसल अपनी दलगत जमीन काफ़ी पहले खो चुकी है। पहले ब्लॉक, ग्राम पंचायत स्तर पर उसके कार्यकर्ता हुआ करते थे, जो स्थानीय लोगों की मदद के लिए तत्पर रहते थे। अब वे कहीं नहीं दिखते। गांव की तो बात क्या, जिला मुख्यालय के स्तर पर भी इक्का दुक्का लोग ही नज़र आते हैं। फिर कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व के काम करने का तरीका दिल्ली के वातानुकूलित कमरों में बैठकर सैद्धांतिक रणनीति तैयार करने का है। ऐसे वरिष्ठ नेताओं का तादाद कांग्रेस में बड़ी है, जो कभी जमीनी स्तर पर काम करने नहीं उतरे। सौ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, कमेंट बॉक्स में पिछले वाले वीडियो में किसी ने कमेंट किया था कि एमपी हाई कोर्ट की सीरीज चलाई जाए, तो सारे एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन की कराई जाती है। दो हज़ार नौ उन्नीस से ही यह प्रिपरेशन कराई जा रही है। सबसे पहला सॉफ्टवेयर बनाने वाली इसका खिताब हमें ही प्राप्त है। तो आप जल्दी से जल्दी जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।